हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का gk track YouTube channel में। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम सामान्य ज्ञान के 25 महत्वपूर्ण प्रश्न देखेंगे जो आपके लिए हेल्पफुल होंगे, तो इसलिए आप वीडियो पूरा एंड तक देखते रहिए। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो आज का पहला प्रश्न है, भगवान बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई थी? तो देखिए, जितने क्वेश्चन मैं आपको इस वीडियो में कराऊंगा, अगर आप उनमें से किसी भी क्वेश्चन के बारे में जानते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं, जिससे आप अपना रिवीजन कर सकें। तो भगवान बुद्ध यानी कि गौतम बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी बोध गया में। तो राइट आंसर डी होगा। बोध गया बिहार में है, यहाँ पर गौतम बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। देखिए, बात करें लुम्बिनी की, तो लुम्बिनी में गौतम बुद्ध का जन्म हुआ था, कुशीनगर में इनकी मृत्यु हुई थी और सारनाथ में इन्होंने अपना प्रथम उपदेश दिया था। तो ये चारों स्थान याद रखने महत्वपूर्ण है, यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर्य समाज की स्थापना किसने की थी? तो बताइए, आर्य समाज की स्थापना किसने की थी? तो राइट आंसर ऑप्शन बी होगा, स्वामी दयानंद सरस्वती ने। तो देखिए, स्वामी दयानंद सरस्वती ने आर्य समाज की स्थापना 10 अप्रैल 1875 को की थी। और देखिए, राजा राम मोहन राय की बात करें तो इन्होंने ब्रह्म समाज की स्थापना की थी। अगला क्वेश्चन है, पंजाबी भाषा की लिपि क्या है? तो जो पंजाबी भाषा है ये किस लिपि में लिखी जाती है? तो पंजाबी भाषा की लिपि है गुरुमुखी। तो राइट आंसर डी होगा। हिंदी भाषा की बात करें तो हिंदी भाषा लिखी जाती है देवनागरी लिपि में। तो हिंदी भाषा की लिपि है देवनागरी और संस्कृत भाषा की लिपि है ब्राह्मी लिपि। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जलियांवाला बाग हत्याकांड किस शहर में हुआ था? तो आप सभी जानते हैं जलियांवाला बाग हत्याकांड के बारे में, यहाँ से कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है। तो बताइए जलियांवाला बाग हत्याकांड कहाँ हुआ था? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, अमृतसर में। तो पंजाब के अमृतसर में 13 अप्रैल 1919 को जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था। इसके बाद क्वेश्चन नंबर पाँच है, इंसुलिन का प्रयोग किस बीमारी के उपचार में होता है? तो बताइए इंसुलिन का प्रयोग किस बीमारी को ठीक करने में होता है, किस बीमारी के उपचार में होता है? तो राइट आंसर ए होगा मधुमेह यानी कि डायबिटीज के उपचार में। देखिए, इंसुलिन की खोज सर फ्रेडरिक बेंटिंग ने की थी। तो ये कई बार पूछा जाता है इंसुलिन की खोज किसने की थी? सर फ्रेडरिक बेंटिंग ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहू किस राज्य का सबसे महत्वपूर्ण त्यौहार है? तो देखिए, क्वेश्चन कई बार पूछा गया है बिहू, तो ये बिहू किस राज्य का त्यौहार है? तो ये असम राज्य का महत्वपूर्ण त्यौहार है। तो राइट आंसर ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा विटामिन आंवले में प्रचुर मात्रा में मिलता है? तो आंवले में प्रचुर मात्रा में सबसे ज़्यादा कौन सा विटामिन पाया जाता है? Vitamin C. तो राइट आंसर सी होगा। विटामिन सी सबसे ज़्यादा आंवले में पाया जाता है। देखिए, विटामिन सी का रासायनिक नाम है एस्कॉर्बिक अम्ल। और देखिए, विटामिन सी जल में घुलनशील है, तो जो विटामिन बी और सी ये दोनों जल में घुलनशील हैं, जबकि बाकी जो अन्य सभी विटामिन है वे वसा में घुलनशील हैं। तो याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का पहला गवर्नर जनरल कौन था? तो बताइए भारत के पहले गवर्नर जनरल कौन थे? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए होगा Lord William Bentinck. Lord William Bentinck ये भारत के प्रथम गवर्नर जनरल थे। लॉर्ड कैनिंग की बात करें तो ये भारत के प्रथम वायसराय थे। लॉर्ड माउंटबेटन ये स्वतंत्र भारत के पहले गवर्नर जनरल और अंतिम ब्रिटिश गवर्नर जनरल थे। और सी राजगोपालाचारी की बात करें तो ये भारतीय थे। तो सी राजगोपालाचारी भारत के पहले और अंतिम भारतीय गवर्नर जनरल थे, तो याद रखना है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर नाइन है, कागज़ का आविष्कार किस देश में हुआ था? तो काफ़ी आसान क्वेश्चन है, कागज़ का आविष्कार हुआ था चीन में, तो राइट आंसर भी होगा। कागज़ का आविष्कार चीन के हान सांग वंश के दौरान हुआ था। गौतम बुद्ध के बचपन का नाम क्या था? तो बताइए गौतम बुद्ध के बचपन का नाम क्या था? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी होगा सिद्धार्थ। गौतम बुद्ध के बचपन का नाम था सिद्धार्थ। और देखिए जो वर्धमान है ये किसका नाम था? तो जो जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर हुए हैं महावीर, तो महावीर के बचपन का नाम था वर्धमान और गौतम बुद्ध के बचपन का नाम था सिद्धार्थ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टेलीफोन का आविष्कार किसने किया था? तो टेलीफोन का आविष्कार किया था ग्राहम बेल ने, तो राइट आंसर बी होगा। देखिए टेलीफोन का आविष्कार ग्राहम बेल ने 1875 में किया था। इसी के साथ बात करें देखिए मोबाइल फ़ोन की, तो मोबाइल का आविष्कार किया था अमेरिकन इंजीनियर मार्टिन कूपर ने 1973 में। और ये जो पहला मोबाइल था जिसका आविष्कार मार्टिन कूपर ने किया था, किस कंपनी का था ये? तो ये मोटोरोला कंपनी का था। अगला क्वेश्चन है, भारत की पहली महिला शासिका कौन थी? तो बताइए भारत की पहली महिला शासिका कौन थी, पहली महिला सम्राट कौन बनी थी? तो राइट आंसर ऑप्शन बी होगा रजिया सुल्तान। तो रजिया सुल्तान भारत की पहली महिला शासिका थी जो 1236 ईस्वी से 1240 ईस्वी तक दिल्ली की मुस्लिम सुल्तान बनी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया था? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा लाल बहादुर शास्त्री ने। और देखिए बात करें जो सुभाष चंद्र बोस थे, इन्होंने दिल्ली चलो का नारा दिया था। जवाहरलाल नेहरू ने पूर्ण स्वराज का नारा भी दिया था और आराम हराम है ये नारा भी दिया था। और भगत सिंह की बात करें तो इन्होंने इंकलाब जिंदाबाद का नारा दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्य में सबसे पहले सूर्योदय होता है? तो बताइए भारत में सबसे पहले कौन सा राज्य है जिसमें सबसे पहले सूर्योदय होता है, यानी सबसे पहले सूर्य दिखाई देता है, निकलता है? तो सबसे पहले सूर्योदय होता है अरुणाचल प्रदेश में, तो राइट आंसर बी होगा। देखिए देश में सबसे पहले सूर्योदय अरुणाचल प्रदेश के डोंग गांव में होता है। तो अरुणाचल प्रदेश का जो डोंग गांव है यहाँ पर सबसे पहले सूर्य दिखाई देता है, यानी सूर्योदय होता है। अगला क्वेश्चन है, कांग्रेस छोड़ने के बाद उन्नीस सौ उनतालीस में सुभाष चंद्र बोस ने अपनी पार्टी बनाई थी जिसका क्या नाम था? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, फॉरवर्ड ब्लॉक। तो देखिए, सुभाष चंद्र बोस ने जब भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को छोड़ा था तो उसके बाद इन्होंने उन्नीस सौ उनतालीस में अपनी एक नई पार्टी बनाई थी जिसका नाम था फॉरवर्ड ब्लॉक। तो फॉरवर्ड ब्लॉक के संस्थापक कौन है? सुभाष चंद्र बोस है, जो कि इन्होंने उन्नीस सौ उनतालीस में बनाई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंजाब केसरी की उपाधि किसे दी गई थी? तो पंजाब केसरी के नाम से जाना जाता है लाला लाजपत राय को। तो राइट आंसर भी होगा। देखिए, लाला लाजपत राय एक भारतीय स्वतंत्रता सेनानी थे जिन्होंने भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में एक प्रमुख भूमिका निभाई थी। और देखिए, लाहौर में साइमन कमीशन का विरोध करने पर लाठी चार्ज के कारण इनकी मृत्यु हो गई थी। तो पंजाब केसरी की उपाधि दी गई थी लाला लाजपत राय को। अगला क्वेश्चन है, भारत की पहली महिला राज्यपाल कौन थी? तो भारत की पहली महिला राज्यपाल यानी गवर्नर थी सरोजनी नायडू। तो राइट आंसर सी होगा। देखिए, सरोजनी नायडू 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस से 2 मार्च उन्नीस सौ उनचास तक संयुक्त प्रांत यानी कि उत्तर प्रदेश की राज्यपाल रही थी। उत्तर प्रदेश को पहले संयुक्त प्रांत कहा जाता था, तो यहाँ की ये पहली महिला राज्यपाल बनी थी। देखिए, सरोजिनी नायडू को भारत कोकिला के नाम से भी जाना जाता है, तो याद रखना है। क्वेश्चन नंबर अठारह है, वास्को डी गामा भारत कब आया था? तो राइट आंसर ऑप्शन ए होगा चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी में। तो देखिए, वास्को डी गामा एक पुर्तगाली खोजकर्ता था जो कि पुर्तगाल से आया था। ये समुद्र के रास्ते 20 मई चौदह सौ अट्ठानवे को भारत में कालीकट पहुंचा था, जहां पर इसका जमोरिन ने स्वागत किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर में किस ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहा जाता है? तो बताइए, मास्टर ग्रंथि किसे कहा जाता है? तो इसका आंसर ऑप्शन सी होगा पीयूष ग्रंथि को। पीयूष ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहा जाता है। देखिए, पीयूष ग्रंथि लगभग एक मटर के आकार की होती है जो कि मस्तिष्क के आधार पर स्थित होती है। तो पीयूष ग्रंथि कहाँ पर होती है? तो ये मस्तिष्क में होती है, जिसे कि मास्टर ग्रंथि कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर बीस है, मनुष्य ने पृथ्वी पर सबसे पहले किस धातु का प्रयोग किया था? तो देखिए, मानव ने सबसे पहले पृथ्वी पर तांबा धातु का प्रयोग किया था। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है, अठारह सौ तिरपन में भारत में पहली रेलगाड़ी कहाँ चली थी? तो राइट आंसर बी होगा मुंबई से ठाणे के बीच। तो देखिए, भारत में पहली जो ट्रेन थी 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन को बोरीबंदर बॉम्बे से ठाणे के बीच चली थी, जो कि 34 किलोमीटर की दूरी पर चली थी। और देखिए, उस समय गवर्नर जनरल कौन था? तो ये लॉर्ड डलहौजी के समय पर चली थी, तो याद रखना है। क्वेश्चन नंबर बाईस है, वह कौन सा जानवर है जो कभी पानी नहीं पीता है?
तो इसका आंसर है ऑप्शन सी, कंगारू रेट। तो देखिए जो कंगारू रेट जानवर है ये उत्तरी अमेरिका में पाया जाता है, जो कि एक चूहे की प्रजाति का प्राणी होता है। तो ये जीवन भर कभी भी पानी नहीं पीता है। अगला क्वेश्चन है, रेडियो एक्टिविता की खोज किसने की थी? तो राइट आंसर ऑप्शन ए होगा हेनरी बेक्वेरेल ने। तो अट्ठारह सौ छियानवे ईस्वी में हेनरी बेक्वेरेल ने रेडियो एक्टिविता यानी कि रेडियोधर्मिता की खोज की थी। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, भारतीय संविधान की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो देखिए कई बार क्वेश्चन पूछा गया है प्रारूप समिति के बारे में। तो प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। तो राइट आंसर बी होगा। देखिए ये जो प्रारूप समिति थी तो ये नए संविधान का प्रारूप तैयार करने के लिए बनाई गई थी। इसमें टोटल सात सदस्य थे, जिसके अध्यक्ष नियुक्त किए गए थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। ये प्रारूप समिति 29 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को बनाई गई थी, तो याद रखना है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो, आपके लिए हेल्पफुल हो, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।